हेलो फ्रेंड्स आपका हमाई यूडूप चैनल मील्स और गेजट्स में स्वागत है फ्रेंड्स आज हम बहुती चीजी क्रीमी मश्रूम रिसोटो बनाएंगे रोज रोज का जब नॉर्मल खाना खाते खाते आप बोर हो जाएं और कुछ रेश्टोरेंट स्टाइल स्पाइसी क्रीमी पेट भराव विंजन का मन हो तो आप इसे घर पर बनाएं हमारी ये इटैलियन डिश इतनी टेश्टी बनने वाली है कि आप अपनी उंगलिया चाटते रह जाएंगे तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं रिसोटो बनाने के लिए हमने एक बोल बॉल्ड रैस लिये हैं वैसे तो ये रैस्पी अरबोरियो रैस से बनाई जाती है लेकिन हम इसे नौर्मल रैस से ही बनाएंगे हम जो चाबल डेली में खाते हैं उसी का प्रयोग रिसोटो बनाने में करेंगे एक bowl boiled rice लेने के लावा हमें चाहिए एक bowl grated process cheese, कुछ colorful सबजियां, कुछ मसाले, दूद, प्याज, लैसन, बटर और corn floor इसके लावा risotto बनाने में हम मश्रूम और sweet corn का भी प्रोक करेंगे ये सबी material लेने के बाद अब हम एक pan को gas पर रखेंगे और pan को gas पर रखने के बाद हम इसमें एक glass दूद डालेंगे इस दोरान हमारी gas की flame medium रहेगी जब दूद गरम हो जाए तब हम इसमें एक bowl cheese डाल देंगे देखिए हमने दूद में एक bowl grated process cheese डाल दिया है और इसे चला कर मिला दिया है दूद में process cheese डाल कर मिलाने के बाद जब cheese melt हो जाए तब दो टीस्पून कॉन फ्लोर को आदा टीस्पून पानी से घोल कर चीज मिले दूद में थोड़ा थोड़ा कर डालें और इसे लगातर चलाते रहें ताकि इसमें लंस ना पढ़ें दूद में कॉनफलोर डाल कर मिलाने के बाद process cheese और कॉनफलोर पाढ़ने से ये दूद गाड़ा हो गया है अब हम इसमें 3-4 टीस्पून नमक डालेंगे नमक डालने के बाद अब हम इसमें 1-1 टीस्पून काली मिर्च और एक टीस्पून इटेलियन हर्ब डालेंगे और इसे अच्छे से चला मिला कर उतार लेंगे फ्रेंड्स यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अब हम प्याज लेसन को थोड़ा सा गैस पर चला देंगे इसके बाद हम पैन में आदा वोल बीन्स काट कर डालेंगे बीन्स को भी हम हलका सा चला देंगे बीन्स डालने के बाद हम पैन में एक चॉपट गजर डालेंगे और इन्हें दो मिनिट सोते करेंगे अब पैन में वन फोर्थ चॉप्ट फूल को भी डाल दें फूल को भी डाल कर सभी मेटेरियल को अच्छे से मिला लें अब हम पैन में एक बीज निकली चॉप्ट कैपसिकम डालेंगे और डाल कर इसे चला कर मिला देंगे इसके बाद हम पैन में दो टेविल स्पून सुट कॉन डालेंगे पैन में सुट कॉन डालने के बाद हम इसमें एक बीज निकला चॉप टमाटर डालेंगे पालक की एक गुच्छी बलांच और चॉप्ट कर डालेंगे ये सभी मेटेरियल डालने के बाद अब finally हम इसमें पतली स्लाइसेज में कटा हुआ, एक बोल मश्रूम डालेंगे, मश्रूम डालने के बाद पैं के सभी मेटेरियल को हम बहुत अच्छी तरह चला कर मिला देंगे, इसके बाद अब हम पैं में एक टीस्पून नमक डालेंगे, एक टीस्पून काली मिर्च और एक टीस्पून इटेलियन हर्ब डालेंगे, इसके अलावा हम पैन में आदा टीस्पून लाल मिर्च डालेंगे, नमक, काली मिर्च, इटेलियन हर्ब और लाल मिर्च डालने के बाद हमें सभी मेटेरियल को बहुत अच्छी तरह चला कर मिला देंगे, देखिए हमारे पैन का बहुत अच्छी तरह मिलाने के बाद अब हम पैन में बॉयल्ड राइस डालेंगे बॉयल्ड राइस को हम पैन में थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे थोड़ा-थोड़ा करके हमने सभी राइस पैन में डाल दिये हैं अब हम पैन के मैटेरियल को वाइल राइस के साथ अच्छे से चला कर मिला देंगे पैन में राइस डाल कर इसे मिलाने के बाद इसे दो मिनिट तक पकाएं हमें इसे ड्राइ नहीं करना है थोड़ा क्रीमी ही रखना है जब ये सब मैटेरियल अच्छे से मिल जाए तो इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लें हमारा सुपर टेश्टी, सुपर क्रीमी, सुपर चीजी रिसोटो तयार हुचुका है अब उपर से अमूल क्रीम से इसकी गार्निशिंग करें खीरे की दो पत्ती बना कर रखें और तुलसी की पत्ती लगा कर डिश की गार्निशिंग करें अब मश्रूम की स्लाइसिस को तबे पर बटर से सौते कर लें इसके बाद मश्रूम की स्लाइसिस से रिसोटो को डेकोरेट करें देखिए हमारा रिसोटो कितना खुबसूरत लग रहा है फ्रेंड्स विश्वास मानिएगा ये जितना खुबसूरत लग रहा है खाने में ये उससे कहीं ज़्यादा टेश्टी है आप रिसोटो को एक बार बना कर जरूर देखिएगा इसका यमी क्रीमी चीजी स्वाद आपको अपनी उंगलिया चाटने पर मजबूर कर देगा फ्रेंड्स हमारे वीडियो पर कमेंट अबश्य करिएगा हमें आपके अमूल सुजाओ और कमेंट्स का इंतियार रहता है फ्रेंड्स से दिया आपको हमारे अटेलियन रसेटो की रreिषपी पसंद आई हो तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक शेर करें हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें बेल आइकन प्रेस करें हमारी अन्य सॉधिस रेस्पीس की वीडियो के लिंक एस वीडियो के अंतुमें आई वेटेन में पढ़े हुए हैं थेंक्यू फॉर वाचीन